हेलो प्यारे छात्रों, कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत आपके अपने परिवार quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of every exam preparation. तीन बजे डेली प्रैक्टिस होती है, आपकी डेली प्रैक्टिस आपकी शुरू हो चुकी है। आइएगा, आप सभी छात्रों का तहे दिल से स्वागत है इस खूबसूरत से सेगमेंट में। मजा आपको आ जाएगा भाई। आइए, तो आप सभी लोगों के लिए ALP 2024 फ्री यूट्यूब की जो क्लासेस हैं आपकी ALP टेक्नीशियन दोनों के लिए, CTM, CTR और CTS दोनों चल रही हैं, तीनों चल रही हैं ना। साथ के साथ में मैथ्स बाय साहिल सर, ये आपका टेलीग्राम चैनल है जहां पर आपको पीडीएफ मिल जाती है। आप लोग जो बच्चे मेरे साथ पूरा डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, पूरा फाउंडेशन कवर करना चाहते हैं, हर किसी बच्चे को बैच ज्वाइन करना होगा क्योंकि बहुत अच्छा कंटेंट मैं उसमें दे रहा हूं आप लोगों को। साथ के साथ में आप अगर आरआरबी बैच से जुड़े हुए हैं, रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच से, तो आपको सारी चीजें मिल जाएंगी और छह सौ रुपये का ऑफर भी आपको मिल जाएगा, जिसमें आप सारे एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकते हो। आरपीएफ, ALP, एनटीपीसी सबकी एक साथ आपकी तैयारी हो जाएगी अपनी प्यारी एप्लीकेशन पर। ठीक है, आप मैथ फाउंडेशन बैच लाइव और वीओडी आपको मिल रहा है, जहां पर आपको रिकॉर्डेड भी मिल जाएगा और लाइव भी मिल जाएगा कंटेंट। छह सौ निन्यानवे का ये बैच है और आपको मजा आएगा पढ़ने में। मतलब इस तरह का बैच आपको ज्वाइन करना है, सभी को करना चाहिए। मैं तो यही कहता हूं, जिन्होंने नहीं किया है वो भी इस बैच को पढ़ो, टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ो, चीजें कवर करो। अपनी एप्लीकेशन पर ये बैच आपको मिलेगा quick tricks by Sahil sir पर। ठीक है, आप अगर टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हैं तो टेस्ट सीरीज भी आपको quick tricks test series application है उसके ऊपर मिल जाएगी। रेलवे सेक्शन में आप टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। अच्छा भाई, अब मैं आप लोगों के लिए शनिवार को ग्यारह बजे जो इलेवन ए एम वाला सेगमेंट है, शनिवार को इलेवन ए एम मैं आप लोगों के लिए क्या कराने वाला हूं आप लोगों को कि आरआरबी टेक्नीशियन दो हज़ार चौबीस जो पैटर्न में बदलाव बदलाव हुआ है उसके हिसाब से जो मैथ्स का पेपर है वो कैसा बन सकता है, किस तरह सा लेवल थोड़ा सा वो बढ़ाकर चलेंगे और एक ही पेपर होने वाला है तो कुछ बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। आ, वो सब आपको मैं कराऊंगा ग्यारह बजे उस दिन पेपर, तो आप तैयार रहना बेटा। ठीक है, अब पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग देखते हैं कौन आंसर देता है। आ जाइए, आपका समय शुरू कर दिया मैंने। अब अब देखो ये क्वेश्चन आ चुका है कि त्रिभुज की तीन भुजाओं के बारे में डिस्कशन आपका हो रहा है कि त्रिभुज की तीन भुजाओं में तीसरी भुजा कहां से कहां तक हो सकती है। तीसरी भुजा जो होगी वो त्रिभुज की बाकी की दो भुजाओं के अंतर से तो ज्यादा, अंतर से तो ज्यादा और योग से कम, बाकी दो भुजाओं के अंतर से ज्यादा और योग से कम। हमेशा याद रखना कि जो तीसरी भुजा बनेगी वो अन्य दो भुजाओं के अंतर से ज्यादा रखेगी और योग से कम वैल्यू रखती है। तो आंसर जो आपका निकल कर आएगा वो आएगा सी। इक्वल टू वाला पोर्शन यहाँ नहीं एग्जिस्ट करता है, तो आप, आपका जो आंसर आने वाला है सी आ जाएगा, आसानी से आप आंसर दे सकते हैं। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने इस तरह से है, ये लीजिए करके बताइए। देखिए दो नाव हैं सर, ए और बी एक दूसरे की ओर चलती हैं। अब दो नाव हैं, एक नाव ए है और एक नाव बी है। रिलेटिवली अगर आप बात करें तो एक दो सौ बहत्तर दूरी पर स्थित दो स्थानों से एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं, दो सौ बहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित। अब बोला गया है सर एक की रफ्तार तो है वो बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है और दूसरी नाव की रफ्तार है वो छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है। एक धारा की दिशा में चलती है, विपरीत दिशा में चलती है। तो जब रिलेटिव स्पीड जब भी आपका लगेगा तो रिलेटिवली इस रिलेटिव स्पीड में आपकी जो नाव की चाल होती है, सो रिलेटिव स्पीड में जो धारा की चाल होती है वो कट जाती है। धारा की चाल का कोई महत्व नहीं है, धारा की चाल का इंपॉर्टेंस नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, धारा की चाल का इंपॉर्टेंस नहीं है। ठीक है भाई, नहीं है तो नहीं है। तो आपकी जो डिस्टेंस है वो कितनी है, दो सौ बहत्तर किलोमीटर, और रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, अड़सठ किलोमीटर पर आवर। ठीक है, क्योंकि एक दूसरे की तरफ आती है तो रिलेटिवली जुड़ जाती है। तो टाइम कितना लग जाएगा आप लोगों को, आप लग जाएगा टाइम भैया यहाँ से आ, चार घंटे। चार घंटे में वह एक दूसरे से मिल लेंगे, चार घंटे में वह एक दूसरे से मिलेंगे। क्वेश्चन बड़ा प्यारा है और आप लोगों को जो मैंने पॉइंट बताया है ये वो पॉइंट बहुत शानदार है कि जब रिलेटिवली आप अगर नाव की स्पीड की बात करोगे, धारा की स्पीड की बात करोगे तो वो नेग्लेक्ट हो जाती है, कट जाती है, नेग्लेक्ट तो क्या हो जाएगी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। अब देखते हैं ये नंबर की लड़ाई है बेटा, पच्चीस में से पच्चीस नंबर की लड़ाई है ये। आप लोगों को लगता होगा कि सर नॉर्मल सेट है, नहीं, आप हमेशा पेपर की तरह सेट लगाएं, सब बच्चे टाइम से आएं और टाइम से सेट लगाएं।
सत्रह सौ पचास के बीस परसेंट के दस परसेंट का मान कितना? सत्रह सौ पचास के बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच, दस परसेंट का मतलब एक बटे दस, जीरो से काटा जीरो, पाँच तिया पंद्रह और पचम पच्चीस, पैंतीस आ गया। कितना आ गया भाई? थर्टी फाइव आ गया। पैंतीस आपका आंसर आ चुका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन करिए। कौन करके दिखाता है देखते हैं, जल्दी जल्दी टाइम से कर लो। बीस परसेंट की छूट है, छह सौ रुपये अगर एमआरपी है तो विक्रय मूल्य कितना होगा? तो छह सौ का एट्टी परसेंट, क्योंकि एमआरपी का अगर ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट अगर आप दोगे तो एट्टी परसेंट आपका हो जाएगा सेलिंग प्राइस, जिस इक्वल टू फोर एटी रुपीज आपका आंसर है। आइए अगला प्रश्न आपके सामने है, ये लीजिए करके दिखाइए खटाक से। तीसरा अनुपात बताइए, अगर दो संख्याएं दी हुई हो तो तृतीय अनुपात क्या होगा? तो कभी भी अगर तृतीय अनुपात की बात करोगे तो तृतीय अनुपात में जो दो संख्या दूसरी संख्या है उसको स्क्वायर करके पहली संख्या का डिवाइड करना है। तो यहाँ से हम देखेंगे सर आठ दूनी सोलह और आठ तिया चौबीस और दो से काटा मैंने एक पॉइंट दो बार, तो बारह तिया छत्तीस, तीन पॉइंट छः आपका तृतीय समानुपात आपका आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए क्या जवाब आपका बनेगा। तीन सेंटीमीटर आधार त्रिज्या और चार सेंटीमीटर ऊंचाई के ठोस धातु के बेलन को दो सेंटीमीटर ऊंचाई और एक सेंटीमीटर त्रिज्या के शंकु के लिए पिघलाया जाता है तो कितने शंकु बन जाएंगे? तो देखिए भैया, पाई आर स्क्वायर एच बेलन का आयतन होता है, कितने शंकु बन जाएंगे? एक बटे तीन पाई कैपिटल आर स्क्वायर और कैपिटल एच, अलग अलग बना दिया। अब पाई से तो पाई कट जाएगा, अब आर की वैल्यू कितनी है? तीन तीन नौ, एच की वैल्यू है चार बराबर एक बटे तीन, यहाँ रेडियस की वैल्यू है एक और एच की वैल्यू कितनी है? एच की वैल्यू है अपने दो, और एन निकालना है यहाँ पर अपन को, तो दो से काटा मैंने दो बार, नौ तिया सत्ताईस दूनी चौवन, तो यहाँ कितने बन सकते हैं? चौवन शंकु आपके बनेंगे। उस बेलन को पिघलाने पर चौवन शंकु बनके तैयार हो जाएंगे। पिघलाने का मतलब होता है कि आप, आप उसके वॉल्यूम को इक्वल कर दें, वॉल्यूम को इक्वल कर देंगे तो आपका पिघल जाएगा। ठीक है भैया, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, फ्रैक्शन विद सिंप्लीफिकेशन करिए। देखिए दोस्तों, अब यहां हम सबसे पहले इस पोर्शन को सॉल्व करना है पूरे को, तो इसको हम लिख देंगे पांच बटे चार, इसको हम लिख देंगे पांच बटे चार, इसको हम लिख देंगे पांच बटे छह और इसको हम लिख देंगे सात बटे पांच। पंजे तीस और पांच चौके बीस, ठीक है, और छह चौके चौबीस और प्लस का सात बटे पांच, ठीक है। और ये हिस्सा है ना, ये अलग है, ये हिस्सा इसके साथ चल रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सर तीन दूनी छः और एक सात बटे दो, सात बटे दो मल्टीप्लाई बाय चौबीस बटे दस, और ये हो जाएगा सर सात बटे पाँच, चार छिकी चौबीस और चार पंजे बीस, तो सात छिंग बयालीस बटे पाँच और सात बटे पाँच, तो उनचास बटे पाँच, उनचास बटे पाँच कहाँ से आ रहा है? नौ पड़म पैंतालीस और चार उनचास बटे पाँच, सी ऑप्शन। तो सी जो है वो आपका राइट आंसर होगा। कर पा रहे हैं आप सब लोग? ये नंबर की बात है भाई, है ना, पेपर की तरह सॉल्व करना है। इस पेपर में जितने भी नंबर आपके आ रहे हैं वही नंबर आपके पेपर में आएंगे, ये बात ध्यान रखना। इस तरह का ही लेवल आपका रख के चल रहा हूं मैं, ठीक है। ALP टेक्नीशियन दोनों को ध्यान में रखते हुए, ठीक है भाई, ध्यान रखना। चलो अगला क्वेश्चन करिए।
तीन वर्षों में पिचहत्तर हजार रुपए की, पिचहत्तर हजार रुपए का वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर गणना करने पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा यदि पहले साल का पाँच परसेंट, दूसरे साल का छह परसेंट और तीसरे साल का आठ परसेंट है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया। करने करने के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कैसे अप्रोच लगाते हैं। देखिए, अगर आप मेथड वन के थ्रू जाते हैं और आप लोगों ने ये सोच रखा है कि सर पहले साल की जो रेट है वो पाँच परसेंट है और इसको मैं एक बटे बीस लिख दूंगा, तो आप ये सोच पा रहे हो तो अच्छी बात है। और उसके बाद में अगर मैं छः परसेंट की बात कर रहा हूँ तो छः परसेंट को अगर आप छः बटे सौ लिख रहे हैं तो इसको आप अगर लिखते हैं तीन बटे पचास तो आप भी लिख सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं सर जी एक आठ परसेंट है, आठ परसेंट ये हो गया सर आठ बटे सौ, तो आपने इसको चार से काटा, ठीक है, चार दूनी आठ और चार से कट गया कितनी बार, पच्चीस बार। तो ये आपने रेट को भिन्न में बदला और सक्सेसिव केस पे सबसे पहले टूट पड़े आप लोग कि ले भाई धर ले सक्सेसिव, बीस से इक्कीस, पचास से तिरपन, ठीक है, और पच्चीस से सत्ताईस। यहाँ से हल करने के पश्चात में आप देखेंगे कि आपकी कैलकुलेशन आपको टफ नज़र आ रही है। जहाँ पर हम यहाँ देख सकते हैं सर जी ये आ गया हज़ार, ये आ गया पच्चीस हज़ार, कितना आ गया दोस्त, पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, ठीक है। अब यहाँ से जब हम इसको गुणा कर लेंगे तब जाके थोड़ी बात बन सकती है, यानी कि इक्कीस इंटू तिरपन इंटू सत्ताईस। अब यहाँ मैं आपको एक दिमाग लगाना सिखाता हूँ, चलो यहाँ देखते हैं सर सात या इक्कीस और सात एकम सात, तो सात आ रहा है यहाँ से, तो यहाँ से इकाई का अंक सात आ जाएगा भाई, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। और पच्चीस या पचहत्तर है, तो यहाँ पर आपके सामने जो स्थिति निकल के आ रही है वो थोड़ी सी इस तरह से कॉम्प्लिकेटेड बन जाती है कि करें तो करें कैसे, और यहाँ पर आपको गुणा करना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है। तो ये मेथड नंबर पहला है जहां आप फंस जाते हैं कई दफा। दूसरा मेथड आपके सामने निकल कर आता है, ट्री मेथड आप उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है, चलिए कोशिश करते हैं। ट्री मेथड कैसा मेथड है उसके बारे में जानते हैं। मेथड नंबर सेकंड, सर पहला मेथड आपने नहीं किया, नहीं, क्योंकि लेंथी जा रहा था, प्रैक्टिकली सोच के चलना पड़ता है ना पेपर में। हाँ, तो पचहत्तर हजार का अगर आप पांच परसेंट निकालते हो तो पहले साल का साधारण ब्याज कितना हो जाएगा, पचहत्तर हजार का पांच परसेंट निकालने पर, तो पचहत्तर हजार का पांच परसेंट आप निकालोगे, पचम पच्चीस, सात पंजे पैंतीस और सैंतीस सौ पचास, तो सैंतीस सौ पचास पहले साल का ब्याज आ रहा है।
अच्छा दूसरे साल का क्या हो जाएगा भाई? पिचहत्तर हजार का कितना हो जाएगा? पिचहत्तर हजार का छह परसेंट, तो यानी कि पंद्रह तिया पैंतालीस सौ रुपया। पिचहत्तर हजार का छह परसेंट हो रहा है पैंतालीस सौ रुपया। तीसरे साल का ब्याज हो जाएगा पिचहत्तर हजार का एट परसेंट, आठ परसेंट यानी कि डेढ़ सौ, पंद्रह चौके साठ, छह हजार रुपया। बात अभी खत्म हो गई क्या? बताओ, चक्रवर्ती ब्याज में बात खत्म हो जाती है क्या? हो जाती है क्या बताओ? सुबह अभी हम नौ बजे वाले स्लॉट में, ग्यारह बजे वाले स्लॉट में पढ़ रहे हैं चीजें, बात खत्म नहीं होती है दोस्त। बात होती है सर ब्याज के ऊपर ब्याज भी तो देना पड़ेगा। तो दूसरे साल वाला इस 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 रुपए पर किस रेट पर ब्याज लेगा? सर जी इस रेट पर छह परसेंट पर, और तीसरे साल वाला आठ परसेंट पर लेगा। तो सैंतीस सौ पचास का, सैंतीस सौ पचास का छह परसेंट निकालना पड़ेगा और यहां पर सैंतीस सौ पचास का आठ परसेंट निकालना पड़ेगा। अभी रुकिए, सब्र करिए, और उसके साथ साथ पैंतालीस सौ का आठ परसेंट निकालना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा वो तो क्या दिक्कत है भाई, पैंतालीस सौ का भी आठ परसेंट निकालना पड़ेगा। और फिर इसका भी जो सैंतीस सौ पचास आ रहा है उसके छह परसेंट का भी आठ परसेंट निकालना पड़ेगा। तो ये इतनी कैलकुलेशन है भाई, टेंशन लगती है ना, हम्म ठीक है, टेंशन लगती है, हाँ वहां से भी हो जाता है, यहां से भी हो जाएगा, ब्याज के ऊपर ब्याज। अब छोटी मोटी कैलकुलेशन है जिसे हम करेंगे और आपको भी सिखाएंगे। सैंतीस दो पचहत्तर सौ, पचहत्तर इंटू तीन, ये आ रहा है सर पचहत्तर सौ का तीन परसेंट, तो यहां से निकल कर आएगा सर पांच तीन पंद्रह, दो सौ पच्चीस, तो ये वाला हिस्सा निकल कर आया दो सौ पच्चीस। बस अब आंसर ही आने वाला है। पचहत्तर सौ, पचहत्तर इंटू चार, डेढ़ तीन सौ, ये हो जाएगा सर तीन सौ, और ये हो जाएगा सर तीन सौ साठ, और ये हो जाएगा सर दो सौ पच्चीस का, दो सौ पच्चीस का आठ परसेंट, तो दो सौ पच्चीस इंटू चार साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ इंटू दो करेंगे तो नौ सौ और नौ चौ यहाँ छत्तीस आ जाएगा आई थिंक। नहीं, दो सौ पच्चीस का आठ परसेंट यही होगा और क्या, दो सौ पच्चीस का आठ परसेंट निकाल रहे हो तो पच्चीस, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस, पच्चीस चौकीस सौ अठारह आ रहा है। अब सबको जोड़ लो भाई, तो सबको जोड़ोगे तो आठ और पाँच तेरह, तीन वाला इकाई अंक वाला उत्तर है। तो ये क्वेश्चन मेहनत वाला क्वेश्चन है, ठीक है, हाँ क्वेश्चन अच्छा है, हाँ। और क्या नाम है वो, वो बच्चा कह रहा था, तो कैलकुलेशन आपकी इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप में से जो बच्चे सोच रहे थे कि सर लेवल अप करिए, लेवल अप करिए, तो बेटा पेपर ऐसा ही बनता है बिल्कुल। एक ऐसा क्वेश्चन यूं छोड़ दिया जाता है कि जहां आप अपना टाइम भी वेस्ट कर लेते हैं। सच बात है क्या नहीं है? क्या बिल्कुल पेपर की तरह फंसाया इस बार मैंने आपको? बोलो हाँ या ना? बोलो हाँ, क्योंकि ऐसा ही होता है पेपर में भी। बहुत अच्छा स्पीड से चल रहा होता है और आपको लग रहा है कि यार इस बार तो सिलेक्शन हो जाएगा, और अचानक से जबकि अभी 25 क्वेश्चन का सेट है, आठवें क्वेश्चन ने आपके टाइम में काफी ज्यादा ले लिया और लेगा भी टाइम, करना भी पड़ेगा, है कि नहीं? ऐसा ही होता है। अगला प्रश्न आपके सामने, उसके बाद आपको सारे क्वेश्चन अब टफ लगने लग जाते हैं। आपकी सोच ही तो डिपेंड करती है। जब आपका स्पीड बढ़िया चल रही होती है तो बढ़िया हो रहा होता है सब, और अचानक से ब्रेक लग जाता है ना तो फिर आपको लगता है यार पेपर कैसे होगा, अब तो कैसे सिलेक्शन होगा भाई। आठ क्वेश्चन थे पहले तक तो लग रहा था सिलेक्शन हो गया। देखिए मित्रों, सर जी पंद्रह सॉरी आठ और दस अट्ठारह, अट्ठारह और पांच चौके बीस, तो ये हो जाएगा दो, और ये अगर मान लीजिए यहाँ दो रख दिया आपने तो बीस और सत्रह सैंतीस और क्या कहते हैं पैंतालीस, तो दो और आठ, दो और आठ, ठीक है। तो फास्ट जितनी भी कैलकुलेशन हो सकती है वो कर सकते हो आप, टाइम जितना लगा सकते हो लगा सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो इस क्वेश्चन में अकॉर्डिंग टू माय प्लान आप 20 सेकंड से लेकर 60 सेकंड तक कितना भी समय लगा सकते हो, वो डिपेंड करता है कि आपकी कैलकुलेशन कितनी अच्छी है। है कुछ भी नहीं है, लेकिन वो बच्चे के ऊपर डिपेंड करेगा। एक बच्चा 20 सेकंड में भी इस क्वेश्चन को बनाएगा, एक बच्चा 60 सेकंड में भी इसको बनाएगा, वो डिपेंड करेगा उसकी प्रैक्टिस क्या है। अगला प्रश्न देखिए, अब पाई बाई सिक्स की अगर बात करते हो आप तो pi by six, pi by six क्या है, 180 डिग्री बटे छह, तो 30 डिग्री के बराबर है। तो टेन तीस, तो टेन तीस प्लस सेक तीस, अब टेन तीस की वैल्यू एक बटे रूट तीन और सेक तीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी दो बटे रूट तीन, तो तीन बटे रूट तीन और आंसर आ गया रूट तीन। ए ऑप्शन आंसर आ चुका है रूट तीन। अगला प्रश्न करिए।
आम रस के एक कार्टन में 500 ml होता है, एक विशेष ऑफर के कार्टन में अतिरिक्त 15% होता है, तो कितना आम रस होगा? पंद्रह पांच पचहत्तर यानी कि 575। उसका 75 एम एल आप ऐड कर दीजिए, पंद्रह पांच पचहत्तर, पांच सौ पचहत्तर एम एल हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे भाई, कौन करके दिखाता है, दिखाओ। एक बेईमान फल विक्रेता, सॉरी, फल, बेईमान विक्रेता चावल को 24 किलोग्राम रुपए प्रति किलोग्राम बेचता है और 20 रुपए प्रति किलोग्राम खरीदता है। तो भैया देखो, 20 रुपए प्रति किलोग्राम खरीदेगा और 24 रुपए प्रति किलोग्राम बेचेगा, तो चार, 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 चार पंजे बीस और चार छिकी चौबीस, ठीक है, ये उसकी प्राइस का है, ठीक है, और ये प्राइस का है पहले से ही, भाई यहां से प्रॉफिट कमा ही रहा है, और एक किलोग्राम की बजाय 800 ग्राम देता है, तो एक किलोग्राम यानी कि 1000 ग्राम की बजाय वो 800 ग्राम देता है, 800 ग्राम देता है यानी कि 200 से काटेंगे 5 बार और 200 से काटेंगे 4 बार, तो यहां कितना हो जाएगा भाई, 4 से 5, कितना हो जाएगा भाई, 4 से 5। ये, ये प्रॉफिट है, ये भी प्रॉफिट है। सर ये तो वेट का रेशो तो ऐसा था, तो वेट का रेशो को उल्टा कर देते हैं तो प्रॉफिट का रेशो बन जाता है। तो एक्चुअल प्रॉफिट क्या हो रहा है, एक्चुअल प्रॉफिट हो रहा है 2 से 3, एक का प्रॉफिट 2 के रेस्पेक्ट में गुणा 100, 50% आपका वास्तविक लाभ होगा, 50% आपका वास्तविक लाभ होगा। एक्चुअल प्रॉफिट 50% यहां से कमाने जा रहे हो आप। बेईमान दुकानदारी में जहां वजन में गड़बड़ होती है तो वेट के रेशो को उल्टा कर दिया जाता है। आप लोगों के सामने स्पष्ट स्पष्ट शब्दों में ये चीजें लिखी गई, आप देखिए उनको। अगला क्वेश्चन देखिए, आराम से करिए कि सबसे बड़ा उभयनिष्ठ भाजक क्या है। उभयनिष्ठ भाजक, इस तरह की लैंग्वेज भी आजकल पेपरों में यूज होती है, इस तरह की लैंग्वेज से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। उसका मतलब है एस सी एफ पूछा जा रहा है, बताइए।
बहुत बढ़िया भाई खेल गए, बहुत बढ़िया खेल गए। सर जी कैसे पता चलेगा? मैंने कहा भाई 216 नीचे दो पहिए, 244 नीचे दो पहिए, 336 नीचे दो पहिए। अब सबसे बड़ा उभयनिष्ठ भाजक पूछा जा रहा है, तो यहाँ इनमें कॉमन फैक्टर क्या है जो कॉमन है सब में? तो पाँच कॉमन है, नहीं है, दो कॉमन है, दो तो है, तीन है, आ, तीन देखते हैं, नहीं तीन नहीं है, इसलिए तीन से नहीं जा रहा, चार कॉमन है, तो सब में चार कॉमन है और नीचे आ जाएगा आपका लेसेप है, ऊपर वाले का मैसेप है, नीचे वाले का लेसेप है, पॉइंट जीरो चार आपका सही जवाब होगा। क्लियर, समझ में आ गई बात? अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर में कसर क्यों छोड़ते हो भैया? हाँ, अगला प्रश्न टाइम एंड वर्क से आया हुआ है आपके सामने, करिए। ए और बी एक काम क्रमशः साठ दिनों में, बी पचहत्तर दिनों में, टोटल काम मैंने मान लिया कितना, तीन सौ साठ का भाग देंगे पाँच बार और पचहत्तर से भाग देंगे चार बार। सर ये एफिशिएंसी आ गई हमारी, क्योंकि ये अपना काम आ गया इन दोनों का एलसीएम एक साथ मिलकर, तो तीन सौ बटे नौ, सौ बटे तीन, तैंतीस सही एक बटे तीन, इतने दिनों में काम हो जाएगा, तैंतीस सही एक बटे तीन दिनों में काम हो जाएगा। अगला प्रश्न बनाइए।
राकेश को 10 सेंटीमीटर ऊंचाई और 10 सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले एक बेलनाकार कंटेनर को 5 सेंटीमीटर की त्रिज्या के एक अर्धगोलाकार कटोरे में पानी भरना है। टैंक को पूरी तरह पानी से भरने के लिए उसे अर्धगोलाकार कटोरे से बेलन कंटेनर में कितनी बार पानी डालना होगा, आपको ये बताना है। यानी कि वही वाली बात है, अर्धगोलाकार कटोरे, कितने अर्धगोलाकार कटोरे लेने होंगे जिससे कि बेलनाकार कंटेनर में पानी आपका चला जाए। पाई आर स्क्वायर एच, पाई से पाई चला गया, एन दो बटे तीन अर्धगोलाकार कटोरे की लेंथ क्या, वो क्या है, पाँच सेंटीमीटर का त्रिज्या है, तो पाँच पाँच पाँच, और इसकी रेडियस हो जाएगी दस इंटू दस इंटू दस, ये पाँच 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 दो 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 आठ, दो से काटा मैंने चार बार, तो आपको बारह कटोरे ओझने पड़ेंगे जिससे वो बेलनाकार टैंक भरेगा। बारह कटोरे आप ऐसे भर भर के डालोगे तब जाके मामला सेट होगा, अदरवाइज मामला सेट नहीं होगा। आई बात समझ में? अरे क्लियर हो रहा है क्या? अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा? भाई ऐसे ही सीखना है और यही सब चीजें सीखने से ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जी बिल्कुल हो जाएगा। प्रैक्टिस सबसे जरूरी चीज है, आदमी को प्रैक्टिस ही करते रहना है, रिवीजन होता रहता है ना प्रॉपर। करिए। साइन थीटा बराबर आपका चार बटे पांच है, ये चार है, ये पांच है, तो ये तीन होगा। टेन थीटा कितना होता है भाई? देखो आपने बचपन में पढ़ा होगा, लाल बटे कक्का, लंब बटे कर्ण, लंब बटे आधार होता है टेन थीटा, और उसी का उल्टा होता है आपका कॉट थीटा। तो सोलह में से नौ गया तो सात बटे बारह। एलसीएम लेकर भी कर सकते हैं और नॉर्मली भी आप सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए सॉल्व करने में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया जा रहा है, चक्रवृद्धि ब्याज है और मैं चाहता हूं कि आप सेकंड्स में बना लें।
बेटा जिनका बेसिक क्लियर नहीं है मैं उनको कंप्लीटली बोल चुका हूं, पहले भी बता चुका हूं, आप बेफिक्र होके ज्वाइन करो भाई, मैं आपका बेवकूफ नहीं बना रहा हूं आपको, आपको बोल रहा हूं कि आप क्वालिटी एजुकेशन पे बिलीफ रखो। मेरा जो फाउंडेशन बैच है वो इस इंडिया का one of the best batch है, ट्रस्ट मी, ठीक है। आप ज्वाइन करिए, पढ़ाई करिए, करिए इस क्वेश्चन को। एक हजार रुपए की धनराशि है, दस परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज है, तीन वर्ष के बाद मिश्रधन क्या होगा? तो देखो भाई, तीन वर्ष के बाद देखो दस परसेंट की दर से तैतीस पॉइंट एक परसेंट तो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट होता है, और आपका जब अमाउंट होगा तो उसमें हम सौ जोड़ देते हैं और वो बस आंसर आ गया आपका तेरह सौ इकतीस। तो सॉल्व ही कहाँ करना कुछ, ठीक है। कूपन कोड उसमें ऑलरेडी लगा रहता है लिंक के अंदर, उस पर क्लिक करके ले सकते हो ना। अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, करके बताइए आप। एक डीलर अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर खुलेआम बेचने का दावा करता है, लेकिन वह एक किलोग्राम बांट के स्थान पर 735 ग्राम अपने गलत बांट का व्यवहार लाता है, ठीक है। अब एक किलोग्राम के स्थान पर, यानी कि जैसे मान लीजिए 1000 ग्राम के स्थान पर वह 735 ग्राम ही वो तोल रहा है, तो एक्चुअल में ये वेट में गड़बड़ है, लेकिन वो प्रॉफिट कैसे कमाएगा? 735 रेशो 1000, ठीक है। चलिए ये प्रॉफिट है, तो ये जो प्रॉफिट है वो हो जाएगा कितना, 265 का, किसके रेस्पेक्ट में, 735 के रेस्पेक्ट में, मल्टीप्लाई हंड्रेड, मल्टीप्लाई हंड्रेड। देखिए तो वो आपको दे देंगे, देखिए पचम पच्चीस, पांच तिया पंद्रह, पाँच एकम पाँच बचे दो, पाँच चौके बीस और पाँच सत्ते पैंतीस, तिरपन बटे एक सौ सैंतालीस। आफ्टर सॉल्विंग दिस कितना निकल कर आया? छत्तीस पॉइंट पाँच जीरो पाँच परसेंटेज कुछ आया। टिपिकल है भाई ये, हाँ ये टिपिकल कैलकुलेशन है। आप लोगों को लग रही होगी, जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं, जो लेवल बढ़ाने की बोलते हैं, उनको लगती है कि आसान कैलकुलेशन है, बट ये टिपिकल कैलकुलेशन है, ठीक है। और ये इजीली पेपर में नहीं होती, पेपर में ये टाइम खाती है, ये एक से डेढ़ मिनट ले जाएगा क्वेश्चन आपका। और आप ये बोलते हैं कि लेवल अप कीजिए, बेटा जो मैं पढ़ा रहा हूं मेरे को है कम से कम सात आठ साल का एक्सपीरियंस कि रेलवे में क्या आता है। तो आप लोग पंचायती ना करके पेपर लगाएं, जितने भी नंबर आपकी ईमानदारी से आ रहे हैं ना, उससे आप पांच नंबर कम लेकर पेपर में जाएंगे, ये बात ध्यान रखना। ये मैं सब कुछ सच बताऊंगा आपको, क्योंकि आप प्रैक्टिकल चलता है यहां तो सारा का सारा, ठीक है। चलिए आगे चलें, चलो अगला प्रश्न आपके सामने है, ये लीजिए करके बताइए। हाँ भाई एक एक नंबर की मारामारी है और उसके लिए ही हम तैयारी कर रहे हैं। अब जब आप इसी क्वेश्चन को देखोगे ना तो ये होता है सर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का टू बी सी प्लस का टू सी ए, फॉर्मूला ही होता है। अब माइनस का ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर ये कट जाएगा, तो two times of A B B C और सी ए आपका राइट आंसर होगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, इजीली आप आंसर दे सकते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने टाइम एंड वर्क से आया हुआ है, करके दिखाइए। और आपकी अगर इच्छा हो ना तो आप लाइक भी कर पाएंगे, है ना, अगर आपके मन से आवाज आती है कि हाँ यार करनी चाहिए, मास्टर की मेहनत बोलती है भाई।
अमन, रमन और यश, अमन, रमन और यश, अच्छा तीनों एक साथ एक कार्य को उनतीस दिनों में, रमन और यश अट्ठावन दिनों में, और अमन, रमन, यश शुरू करते हैं। अच्छा, सो टोटल काम आपका अट्ठावन हो गया और एफिशिएंसी आपकी दो हो गई और ये आपकी एफिशिएंसी एक हो गई। अमन, रमन, यश ने एक साथ कार्य शुरू किया, लेकिन अमन पंद्रह दिन के बाद पंद्रह दिनों के बाद कार्य छोड़ देता है। तो पंद्रह दिन तक काम किया, तीस काम हो चुका है, बचा हुआ काम कितना है, अट्ठाईस काम बचा हुआ है। और अमन ने काम छोड़ दिया, उसकी एफिशिएंसी एक है, तो शेष कार्य को अट्ठाईस दिन में कर लेंगे। तो शेष कार्य को दोनों कौन, ये दोनों मिलकर अट्ठाईस दिनों में कर लेंगे। ठीक है भाई, क्वेश्चन देखने में बड़ा बस है कुछ भी नहीं। तो देखिए भैया अगला क्वेश्चन देखिए, किसी वस्तु की सूची मूल्य इतना दस परसेंट की छूट पर सौ रुपये होता है, तो दस रुपये, दस परसेंट की छूट सौ रुपये होती है, तो बताइए कि भाई उसका एमआरपी कितना है। तो ये भी पेन नहीं चलाना है, हाँ पेन नहीं चलाना है। दस परसेंट की अगर डिस्काउंट है तो दस परसेंट की जो छूट है वो सौ रुपये के बराबर है, तो हंड्रेड परसेंट आपका एक हज़ार रुपया होगा, और हंड्रेड परसेंट आपका एक हज़ार है तो यहाँ पर आपके सामने क्या है कि एक हज़ार रुपये आपकी एमआरपी हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नौ रुपये प्रति किलोग्राम की कीमत वाले बीस किलोग्राम को, बीस किलोग्राम को दस रुपये प्रति किलोग्राम की कीमत वाले पच्चीस किलोग्राम चावल के साथ मिलाकर, अब यहां मिला रहे हो पांच चौके बीस और पचम पच्चीस, इसकी कीमत कितनी है नौ रुपये पर केजी, इसकी कीमत कितनी है दस रुपये पर केजी। जेएसएम जिंदाबाद, नौ को बेस माना, यहां से कोई डेविएशन नहीं आ रहा, यहां से आ रहा है एक इंटू पांच पांच, और केक कटेगी तो सब में बटेगी, बटे नौ कर दीजिए। तो यहां पर आपके सामने कितना आ जाएगा, नाइन पॉइंट फाइव के आसपास आंसर आ जाएगा लगभग, दशमलव के एक स्थान तक पूछा गया है तो नाइन पॉइंट फाइव के आसपास आपका सही जवाब आ जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए।
X plus one by x बराबर अगर माइनस का सिक्स है, पावर फाइव पर जाना है, तो आप लोगों को ये बता दूं कि आपको x square plus one upon x square का x cube plus one upon x cube से मल्टीप्लाई करना होगा और उसके बाद x plus one by x को घटाना होगा, तब जाके आपकी x की पावर पांच प्लस वन अपॉन x की पावर पांच आएगा। ये पूरी सी पूरी प्रॉपर्टी है, चाहे आप गुणा करके आप चेक कर लो, ठीक है नहीं भाई। अब सर हम ये कैसे निकालें भाई, अगर माइनस छह है तो ये होता है सर पी स्क्वायर माइनस का टू, ठीक है, ये होता है सर जी पी क्यूब माइनस का थ्री पी, ठीक है, और ये होता है पी, पी स्क्वायर छत्तीस में से दो गया तो कितना आ गया भैया चौंतीस, ये हो जाएगा सर माइनस का दो सौ सोलह और प्लस का एटीन, और ये हो जाएगा प्लस का छह, गुणा होगा ये, हाँ चौंतीस इंटू माइनस का वन नाइनटी एट प्लस का छः, तो आठ चौके बत्तीस माइनस के दो में प्लस का छः करेंगे तो हाँ कितना हो जाएगा भाई, माइनस के दो में प्लस का छः करेंगे तो आई थिंक मेरे हिसाब से छः आएगा माइनस का, और माइनस का छः तो दो ऑप्शन में है, पर ये तो छोटा है ना, ये वाला आंसर है। क्वेश्चन बड़ा ही गजब का है, ठीक है, हाँ ठीक है भाई, मजा आ गया क्वेश्चन में। अब अब जो थोड़ी और मेहनत है वो कैलकुलेशन वाली मेहनत है। सर इसको भी आप शॉर्ट करिए, तो हम इसको भी शॉर्ट कर सकते हैं। देखिए तो चौंतीस वन नाइनटी एट को मैं लिख सकता हूं दो सौ माइनस का दो, आपको प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए। चौंतीस दूनी अड़सठ सौ, अड़सठ सौ माइनस का चौंतीस दूनी अड़सठ, तो अब देखो छह हजार से भी कम में आ रहा है, तो यही ऑप्शन हो सकता है, ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। फिर भी अगर आपकी इच्छा है तो सात सौ दो बत्तीस है ना, और प्लस का छह, प्लस का छह, तो आंसर आ गया ना। तो कैलकुलेशन आसान करने के तरीके हजार हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है और हर संख्या में सात को घटाया जाए तो ये अनुपात हो जाता है, तो छोटी संख्या क्या है बताओ।
दो अनुपात तीन के अनुपात में है, अगर सात घटाया जाता है तो सात अनुपात ग्यारह हो जाती है। सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, तो सॉरी ग्यारह दूनी बाईस और सात तिया इक्कीस, बाईस, एक रेशो बराबर कितना निकल कर आ गया, अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस आ गया। तो छोटी छोटी संख्या कितनी है, छप्पन हो गई, फिफ्टी सिक्स हो गई, छोटी संख्या, छोटी वाली है ना, छोटू वाली संख्या फिफ्टी सिक्स हो चुकी है। अगला प्रश्न, अंतिम प्रश्न, फिर बताएंगे कि आप आज के कितने मार्क्स आपके बने। अब देखिए भैया क्या है, अड़तालीस एक्स स्क्वायर सत्ताईस समानुपात में है, तो अड़तालीस का एक्स स्क्वायर से अनुपात और एक्स स्क्वायर का सत्ताईस से अनुपात बराबर है, तो एक्स की पावर फोर बराबर सोलह और सत्ताईस थी या इक्यासी। अब x की वैल्यू जो निकालोगे तो ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा तीन, तो x की वैल्यू निकल कर आ जाएगी भैया आपकी छह। तो कैसा लगा भाई, कैसा लगा बाबू? ये क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा है और समानुपात का ये प्रश्न है। तो इस तरह की चीजें आप लगातार तीन बजे करते हैं और उम्मीद करता हूं कि आज के आपके नंबर जो आएंगे वो आप कमेंट में लिखेंगे। लाइक जिनसे दिल से नहीं होता है ना, तो बेटा अपना दिल को थोड़ा पॉजिटिव करो हमारे लिए, बहुत अच्छा आनंद आएगा आपको पढ़ने में। आप लोगों के लिए शनिवार को ग्यारह बजे मैं आपसे मैथ का वो पेपर कराऊंगा जो आ सकता है पेपर में, वो पेपर मैं आपको कराना शुरू कर रहा हूं। और टफ लेवल भी बन सकता है, तो कितना बन सकता है वो हम टेक्नीशियन के लिए देखेंगे ग्यारह बजे शनिवार को आपके इसी प्यारे परिवार के साथ में। साथ के साथ आप मेरी एप्लीकेशन से जुड़कर हर बच्चे को मेरे फाउंडेशन बैच से जुड़ना अच्छा लगेगा। बात मैं आपको हकीकत बता रहा हूं कि ऐसा बैच आप जिंदगी में कभी नहीं पढ़ोगे। अगर आपके पास इस बार मौका है तो एक बार पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद फिर सिलेक्शन हो जाएगा सीधा। ऐसा क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि क्वालिटी दी गई है, पेशेंस के साथ आप पढ़ाई करिए। जो बच्चा वाकई में सीरियस है और जो आप, आप, आप अगर सीरियस नहीं है, आपके आसपास कोई सीरियस बच्चे हैं तो वो भी उनको आप रिकमेंड करो प्लीज, ठीक है। मैथ फाउंडेशन बैच सारे एग्जाम के लिए, सिंप्लीफिकेशन से लेकर ये रेस तक, ये मैंने अर्थमेटिक पूरा कंप्लीट कर दिया है, रिकॉर्डेड में मिलेगा।
नंबर सिस्टम लाइव चल रहा है, ये भी दो चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा, फिर अपना एलसीएम एचसीएफ चालू हो जाएगा, फिर उसके बाद मेंसुरेशन, ये पूरा ज्योमेट्री होगा, मतलब पूरा एडवांस मैथ होगा, मजा आएगा। और रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच में मैथ के साथ साथ सारी सब्जेक्ट मिल जाती हैं, इसमें छह सौ रुपए का ऑफर है, इसमें कंप्लीट प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी। और अकेले मैथ की करनी है तो मैथ फाउंडेशन बैच ले सकते हो, तो पेड कोर्स में जाना, आरआरबी बैच लेना है तो आरआरबी बैच लेना, आ, रेलवे मैथ फाउंडेशन बैच लेना है तो रेलवे मैथ फाउंडेशन बैच लेना। क्लिक कर देना और क्लिक करके ज्वाइन पे क्लिक करना, ज्वाइन पे क्लिक करोगे, सबमिट करोगे, इंटरेस्ट के लिए एक लिंक आएगा, लिंक पे क्लिक करके कूपन जरूर लगा देना बेटा, कूपन से ही डिस्काउंट मिलेगा, है ना। ये आपका नंबर है, कोई अगर क्वेरी आए तो कॉल कर लेना। और ये अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, जहां पर मेरे कोर्सेज सारे चल रहे हैं, ठीक है। एक बैच पढ़ा रहा हूं, ऐसा पढ़ा रहा हूं कि कोई क्वेश्चन मार्क नहीं कर सकता उस पर, गजब के कंटेंट दे रहा हूं, आप भी लो, पढ़ाई करो। ये अपने चैनल को सब्सक्राइब करने वाली बात है, शेयर कर दो, लाइक कर दो और सभी जगह फैला दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। क्वालिटी पढ़िए, सिलेक्शन लीजिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। Bye bye, take care.